आप देख रहे हैं उत्तराखंड live news, खबरों की सच्चाई तक।
नमस्कार, आप देख रहे हैं अपना digital channel Uttarakhand live news. मैं हूं आपके साथ अंजलि। चलिए आपको दिखाते हैं कौन सी रही अभी तक की वो बड़ी खबर जो आपके लिए जानना है जरूरी। खबर उत्तराखंड के देहरादून के cmo आफिस की है, जहां उत्तराखंड की जनता कहीं न कहीं प्रशासन की व्यवस्था को लेकर कभी सड़क व पानी, बिजली आदि समस्या से परेशान है, तो वहीं आज स्वराज सेवा दल अपने झुंड के साथ cmo ऑफिस में हल्ला बोल दिया। साथ ही स्वराज सेवा दल के अध्यक्ष काफी आक्रोश में दिखाई दिए। वहीं उन्होंने कहा कि प्राइवेट अस्पतालों की मनमानी चल रही है, वहीं आम जनता परेशान है, गरीब जनता के पास इलाज के लिए पैसा नहीं है, दून मेडिकल कॉलेज में इतनी गंदगी है, कौन जिम्मेदारी उठाएगा।
जी देखिए, मैंने आज घेराव करा cmo साहब का, और ये मानव नहीं दानव बन चुके हैं। लोगों के साथ अन्याय हो रहा है, प्राइवेट अस्पतालों की पूरी मनमानी चल रही है, जिसकी जेब में पैसा नहीं है उसका इलाज नहीं है। दून अस्पताल में इतनी गंदगी है, आप तमाम अस्पतालों में देखिए, सरकारी अस्पतालों में इतनी गंदगी है और लोग ढंग से सीधे मुंह बात नहीं कर रहे हैं। दुर्भाग्य इस प्रदेश का, क्या इसी दिन के लिए बना था? माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी का नारा था, अगर किसी को मुफ्त देना है तो शिक्षा दो, चिकित्सा दो और अच्छी कानून व्यवस्था दो। आज भ्रष्टाचार पूरे प्रदेश में पनपता जा रहा है। cmo साहब को टेलीफोन करो, टेलीफोन नहीं उठता है। प्राइवेट अस्पतालों के फेवर में खड़े रहते हैं। ऑक्सीजन जो नियम है, जो शासनादेश है कि उस अस्पताल को लाइसेंस दिया जाएगा जिसमें 24 घंटे लगातार ऑक्सीजन का पर्याप्त मात्रा में व्यवस्था रहेगी। लेकिन जब कोरोना आया, कोरोना की तीसरी लहर की ये लोग बातें करते हैं, ईश्वर ना करे कोरोना की तीसरी लहर आई, लेकिन इन लोगों ने देखिए आज भी कह रहे हैं ऑक्सीजन की पर्याप्त व्यवस्था है, लेकिन प्राइवेट अस्पतालों पर कोई भी शिकंजा नहीं कस रहे हैं, क्योंकि वहाँ से इनका महीना बंधा हुआ आ रहा है। और जो नियम है, जो शासनादेश है, उसका पूर्ण रूप से पालन करवाना पड़ेगा इनको। आज हम सड़कों पर उतर आए हैं, आंदोलन के तैयार हो चुके हैं। ये हमें जेल भेज दें, हम पर लाठी चार्ज करवा दें, हमें किसी भी हद तक प्रशासन चला जाए, लेकिन हम आम जनता के साथ छलावा नहीं होने देंगे। तो साहब वजीर हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी को स्वप्न नहीं आएंगे, यही लोग माननीय मुख्यमंत्री जी को बताएंगे। लेकिन ये अस्पतालों से पैसे लेते हैं, cmo साहब को गुमराह करते हैं। cmo साहब अच्छा काम कर रहे हैं, उनके संज्ञान में मामला लाया जाएगा और हम आ चुके हैं। तमाम हमारे ज्ञापनों के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी को पता चलेगा ये किस कदर भ्रष्टाचार में संलिप्त हैं।
मची हुई थी रायपुर में जाकर के देखिए, शमशान घाटों में इतना बुरा हाल हो गया था। हमने तो खुद लोगों को कंधा दिया हुआ है, हम आज यहाँ बैठे हुए हैं, जब तक cmo साहब आते नहीं हमें बताएंगे नहीं। और ये संभावित तीसरी लहर, तीसरी लहर इनने कह रहे हैं। अभी तक सरकार ने कोरोना कर्फ्यू को हटा नहीं रखा, क्यों नहीं हटाया? अगर इनके पास सारी काम नहीं है, इनके पास सारी चीज़ें अगर क्लियर गाइडलाइन नहीं आ रही तो क्यों नहीं हटा रहे ये? जब तक नहीं हटाते हम बैठे हुए हैं, आज नहीं देंगे जवाब, हम यहीं पे बैठे हुए हैं। जब इनने ऑक्सीजन की कमी हो गई थी उसके बाद इन सरकार अस्पतालों के लिए अब क्या किया है? क्या सारे देहरादून के हॉस्पिटल में ऑक्सीजन के प्लांट लग चुके हैं? क्या देहरादून में ऑक्सीजन की सप्लाई प्रॉपर आने लग गई है? क्या आने वाले संभावित अगर तीसरी लहर ऐसी आ गई तो क्या उसमें ऑक्सीजन की पूर्ति हो जाएगी हमारे लोगों के लिए? हम भुक्तभोगी हैं, हमने देखा हुआ है सड़कों में जा करके, हर एक हॉस्पिटल में जा करके, रायपुर में को-, कोविड सेंटर जो इनने बना रखा था वहाँ जा करके देखा लोग कैसे तड़प रहे थे, लोगों को घर वालों को मिलने तक नहीं दिया जा रहा था। उसके लिए हम लड़ रहे हैं और बैठे हुए हैं यहाँ पे। कोई बात नहीं, यहाँ यहीं से यही मेन रास्ता है इनका, जब तक cmo साहब नहीं आते हैं तालाबंदी रहेगी, बैठे हुए हैं सारे कार्यकर्ता।
अभी के लिए बस इतना ही काफी। बने रहिए उत्तराखंड live news पर।